किसानों को जैविक खाद का ज्यादा से ज्यादा उपयोग करने की प्रेरणा देने के लिए कृषि विभाग हर संभव कोशिशें कर रहा है। इसके लिए किसानों को वर्मी कंपोस्ट का यूनिट लगाने के लिए कृषि विभाग किसानों को 50% सब्सिडी भी दे रहा है। जैविक खाद को काला सोना भी कहा जाता है, जिसके उपयोग से फसलों की गुणवत्ता सुनिश्चित होती है। जम्मू व इसके आसपास के ग्रामीण हलकों के कई किसान वर्मी कंपोस्ट के यूनिट लगा चुके हैं और कृषि विभाग इसके लिए उनकी पूरी मदद भी कर रहा है। यूरिया और पोटाश फसलों के लिए बेहद हानिकारक होता है और यही वजह है कि किसान अब जैविक खाद के उपयोग को ज्यादा महत्व दे रहे हैं।
वर्मी कंपोस्ट जो मैं बात करूँ, इसको हम जैसे जैविक खाद भी बोलते हैं कि वर्मी कंपोस्ट के जो इसमें कृषि विभाग जो 50 परसेंट इसमें सब्सिडी भी अपने किसान भाई को असिस्टेंस दे रहा है। तो ज़्यादा से ज़्यादा जो किसान भाई जो वर्मी कंपोस्ट भी बना रहे हैं, जैसे एक N F C C project Bhalwal block में चल रहा है, National Adaptive Fund for Climate Change, उसमें भी हमने वर्मी कंपोस्ट जो है अलग अलग किसानों के बनाए हैं। ऐसी खाद यूज़ करने से इसको वर्मी कंपोस्ट खाद को काला सोना भी कहा जाता है, ब्लैक गोल्ड भी कहा जाता है। हम यही महकमे की तरफ से सिफारिश करेंगे कि हमारा किसान भाई जो है वो वर्मी कंपोस्ट खाद की तरफ ही आ जाए, वो यूरिया, डाया और पोटाश की तरफ जो उसका इस्तेमाल।